इस लेक्चर के अंदर हम सैम्पलिंग की टाइप्स देखेंगे और कौन सी टाइप्स कहाँ पे किस वजह से और क्यों यूज़ होगी उसके बारे में हम स्टडी करेंगे। तो टाइम ज़ाया किए बगैर हम चलते हैं कि सैम्पलिंग की कौन कौन सी टाइप्स होती हैं। दो किस्म की हमारी सैम्पलिंग होती है मेनली। मैं दोनों की जो मेन टाइप्स हैं वो यहाँ पे लिखता हूँ। नंबर वन जो आपके पास होती है इसको हम रिप्रेजेंटेटिव सैम्पलिंग बोलते हैं, रिप्रेजेंटेटिव सैम्पलिंग, ठीक है। ये एक ऐसी सैम्पलिंग होती है जिसमें डेटा जो है, सैंपल जो है, वो पूरी पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट कर रहे होते हैं। And then we will see, just a minute. Second पे जो हमारे पास आती है नंबर टू, वो होती है जनाब non representative sampling, non representative sampling. Okay, so representative sampling क्या होती है और Non-representative sampling क्या होती है इसके बारे में हम देखते हैं। हमारे पास जब हम सैंपल कर रहे होते हैं, किसी भी चीज़ का सैंपल ले रहे होते हैं, तो बेसिकली उनको हम सेलेक्ट कर रहे होते हैं फॉर डेटा कलेक्शन, ठीक है, यानी कि उन चीज़ों की हमने मेजरमेंट लेनी है। अब जो चीज़ें हम पॉपुलेशन पूरी पे नहीं कर सकते उसके लिए हम सैंपल चूज़ करते हैं, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया। सैंपल कैसे चूज़ करना है और कौन-कौन सी चीज़ों को मद्देनज़र रखना है, उसमें दो किस्म की मेजर sampling types हैं जो मैंने अभी आपको बताई, ठीक है। और हमारे पास जब भी आप सैंपल लेते हैं किसी भी पॉपुलेशन का, तो आपको ये दो किस्म की मेजर जो टाइप्स हैं वो आपके सामने जो हैं वो रखनी पड़ती हैं। सो रिप्रेजेंटेटिव सैम्पलिंग क्या होती हैं? हमारे पास जो रिप्रेजेंटेटिव सैम्पलिंग है उनकी कुछ टाइप्स पहले मैं आपको बताता हूँ, फिर इसको और भी डिटेल में देखते हैं कि रिप्रेजेंटेटिव क्या होती है और Non-representative क्या होती है। इसी से हमें अंदाज़ा हो जाएगा कि रिप्रेजेंटेटिव एंड Non-representative क्या है। पहली जो इसके अंदर हमारे पास रिप्रेजेंटेटिव सैम्पलिंग की टाइप है, इसको हम बोलते हैं simple random sampling, simple random sampling. Number दो इसी के अंदर जो है हमारे पास number two is systematic sampling, systematic sampling. Number three is stratified sampling, stratified sampling. Number four is cluster sampling, Cluster sampling. ये चार टाइप्स हैं जी Representative sampling की। हम फिर आगे जाते हैं और देखते हैं कि Non-representative sampling की कौन-कौन सी टाइप्स हैं। इसकी पहली टाइप है कन्वीनियंस सैम्पलिंग। कन्वीनियंस, कन्वीनियंस नहीं जिसे बोलते ये वो वाली कन्वीनियंस है sampling. Number two is haphazard sampling. Number three is purposive sampling. ठीक है, ये हमारे पास सैम्पलिंग की टाइप्स हैं। ठीक है, अब अगर आप गौर करें हमारे पास यहाँ पे है जी simple random sampling, systematic sampling, stratified sampling and cluster sampling. और Non-representative sampling में हमारे पास है convenience sampling and haphazard plus purposive sampling. हमारे पास तीन टाइप्स यहाँ पे आ जाती हैं। अब आपको पता है कि ये सारी की सारी टाइप्स जो हैं ये अपने आप में डिफरेंट किस्म की टेक्निक्स रखती हैं। अगर हम representative versus Non-representative sampling इनका फ़र्क देखना चाहें तो ये क्या होती हैं। अब आप यहाँ पे एक छोटा सा पॉज लेंगे, मतलब आप एक मिनट अपने पास लेंगे, वीडियो को चलती रहने देंगे, और आपसे मेरी रिक्वेस्ट है कि गूगल कीजिए representative sampling versus Non-representative sampling क्या होती है। Representative versus Non-representative sampling क्या होती है। ठीक है जी, लेट्स सी आपके आंसर्स क्या आते हैं। चलें मैं भी आपको समझा देता हूँ। एक छोटी सी एग्जाम्पल आपके सामने आती है और इस एग्जाम्पल से आपको सारा समझ लग जाएगा कि किस तरीके से हमारे पास Representative versus Non-representative जो सैम्पलिंग है वो चलती है। Let's see, let's see, पहले तो हम ये देखेंगे कि रिप्रेजेंटेटिव सैंपल क्या होता है और Non-representative सैंपल क्या होता है, ठीक है, या अनरिप्रेजेंटेटिव सैंपल क्या होता है। सबसे पहली चीज़, ये हमारी एक पॉपुलेशन है। अगर आप गौर करें तो ये हमारे पास एक पॉपुलेशन है, टारगेट पॉपुलेशन, जिसमें रेड, ब्लू, पर्पल, येलो, ये वाला हमारे पास डार्क ब्लू कह लें या ब्लैक कह लें, और ये ग्रीन, ये हमारे पास छः किस्म के लोग हैं एक पॉपुलेशन में, ठीक है। अब अगर हम सैंपल लेंगे तो हमारा मकसद ये है कि हर एक, हर एक किस्म के लोग हमारे सैंपल में आए, यानी कि जब हम सैंपल लें तो एक बंदा एक, एक, एक जगह को रिप्रेजेंट कर रहा हो। जैसे ये छः लोग हैं, ठीक है, इसमें फीमेल भी हैं, मेल भी हैं और काफ़ी और लोग भी हैं, तो हमारे पास रिप्रेजेंटेटिव सैंपल आ गए, ठीक है। अब आप अगर गौर करें यहाँ पे दो मेल हैं, दो फीमेल हैं हर जगह पे, ठीक है। हमारे पास यहाँ पे अगर सैंपल लेंगे तो तीन फीमेल हैं, यानी कि ये फीमेल हैं, ये हमारे पास फीमेल हैं, ये फीमेल हैं और तीन ही मेल हैं। एक तो मेल फीमेल हमारे पास बराबर आ गए। दूसरा ये कि हर कलर, यानी कि हर कलर अगर एक सिटी को शोर कर रहा हो तो वो हर कलर के भी हमारे पास सैंपल हैं, यानी कि red, yellow, green, purple, blue and light blue, dark blue and light blue. Okay जी, यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। अब ये हो गया रिप्रेजेंटेटिव। अब Non-representative या अनरिप्रेजेंटेटिव सैंपल क्या होता है? अनरिप्रेजेंटेटिव ये होता है कि पूरी पॉपुलेशन को वो शो नहीं कर रहे। अगर आप गौर करें, ये पर्पल दोनों ही आ गए हैं, ये रेड दोनों ही आ गए हैं, और ये यहाँ पे हमारे पास फिर से पर्पल आ गया, ठीक है। इसको हम अनरिप्रेजेंटेटिव या Non-representative सैंपलिंग कहते हैं, ठीक है। अब मुझे एक बात बताएं, ये कब की जाती है? ये गलत है, गलत है ऐसी सैंपलिंग करना या सही है? पहला क्वेश्चन तो ये है। तो इसका आंसर बड़ा क्लियर है कि ये भी सैंपलिंग की टाइप ठीक है और ये वाली भी ठीक है, दोनों टाइप्स बिल्कुल दुरुस्त हैं। ये तब यूज होगी जब आपने पूरी पॉपुलेशन को यहाँ पे रिप्रेजेंट करना है, पूरी पॉपुलेशन को, ठीक है। और ये तब होगी जब आपने कोई एक स्पेसिफिक करेक्टरिस्टिक को देख के पॉपुलेशन में से सैंपल लेने हैं, यानी कि ये पूरी की पूरी पॉपुलेशन आप नहीं ले सकते। मिसाल आपको देने वाला हूं यहीं पे, और बड़ी आसान मिसाल है। मैंने मेजर करनी है हाइट एंड वेट, ठीक है, पूरी पॉपुलेशन का। तो मैं क्या करूंगा, क्योंकि ये characteristic on a general level पूरी की पूरी पॉपुलेशन के अंदर मौजूद है, लोगों की हाइट भी होती है और लोगों का वेट भी होता है, कम होता है ज़्यादा होता है, दैट्स अनदर थिंग। तो मेरा सैंपल रिप्रेजेंटेटिव होना चाहिए, यानी कि मेरी सैंपलिंग टेक्निक्स इन चारों में से कोई होनी चाहिए। समझ आ गई बात की? तो ये हो गई रिप्रेजेंटेटिव सैंपलिंग। अब मैं बात करता हूं दूसरी किस्म की सैंपलिंग। अब मैं ऐसे लोगों की तलाश में हूं, ऐसे लोगों की तलाश में हूं मैं जो अल्बाइनोज हैं। अल्बाइनोज हैं वो लोग जिनका कलर वो, वो बिल्कुल वाइट नहीं हो जाता, कोई कलर पिगमेंट नहीं होता उनकी स्किन के अंदर, अल्बाइनोज लेने हैं मैंने, ठीक है, उनकी सैम्पलिंग करनी है। ऑब्वियसली हमारी सारी पॉपुलेशन अल्बाइनो नहीं है, तो मैं क्या करूँगा, सबसे पहला काम ये Non-representative या अनरिप्रेजेंटेटिव सैंपल होगा और हम क्या करेंगे, सिर्फ उन लोगों को लेंगे जो अल्बाइनो हैं, ठीक है। फिर अल्बाइनो के अंदर मैं मेल और फीमेल को देख सकता हूँ based on the population matrix. अब इसमें तीन किस्में कौन सी हैं? कन्वीनियंस सैम्पलिंग, यानी कि ऐसे लोग जो मुझे जानते हैं, जो मेरे फ्रंट एंड पे बैठे हैं, यानी कि मैं किसी के रेफरेंस के थ्रू जा सकता हूँ, कन्वीनियंस है मुझे, मुझे कन्वीनियंस सैम्पलिंग है कि मैं फॉर एग्जांपल मेरे को जानने वाला है, उसका कोई सिस्टर ब्रदर या कज़न जो है अल्बाइनो है, मैं उनसे कहूँगा कि यार उनकी मैंने हाइट और या डिफरेंट किस्म के एनालिसिस करने हैं या ऑब्जर्वेशन लेनी है या इंटरव्यू लेना है, प्लीज़ मुझे बताएं। सेकेंड हैपहैजर्ड सैम्पलिंग इसके अंदर आ जाती है कि आप हैपहैजर्डली देखते जाएं, जहां पे आपको मिले कोई अल्बाइनो आप उसको एनालाइज कर लें, ठीक है, डिफरेंट जगहों पे। फिर आता है पर्पजिव। पर्पजिव क्या है कि आपका पहले से पर्पस डिज़ाइन हो कि मैंने अल्बाइनोज को स्टडी करना है जो सिर्फ फैसलाबाद के अंदर हैं और वो क्वालिफाइड हैं, यानी कि हमारा पर्पस हमारे पास हो कि क्यों हम ये काम कर रहे हैं, ठीक है, मतलब हम ये काम कर क्यों रहे हैं, पर्पजिव सैम्पलिंग कर क्यों रहे हैं। सो इस वजह से हमारे पास डिफरेंट किस्म की अनरिप्रेजेंटेटिव या Non-representative सैंपल जो है हमारे पास आएंगे, जो पूरी पॉपुलेशन को रिप्रेजेंट नहीं कर रहे बट हमारे पास आ जाते हैं, ठीक है, Non-representative सैम्पलिंग टेक्निक इसको बोलते हैं। और अक्सर औकात ये तब होती है, कन्वीनियंस सैम्पलिंग हो गई, या आप ये कर सकते हैं कि आपने कोई एनालिसिस करना है और कैंसर पे रिसर्च करनी है, तो ऑब्वियसली आपको कैंसर के पेशेंट फ़ौरन ऐसे नहीं मिल जाएंगे कि आप जा रहे हैं अल्लाह माफ़ करे पाँचवां छठा बंदा कैंसर का पेशेंट, ऐसे नहीं होता। You have to talk to a doctor. तो आप कन्वीनियंस आपके पास क्या है कि आप कैंसर के पेशेंट की रिसर्च करनी है, डॉक्टर से पूछें, डॉक्टर आपको एक पेशेंट का बताए, आप उस पेशेंट से पूछें आपके जानने वाला कोई है, वो आपको आगे रेफर करे, फिर वो आगे रेफर करे, फिर आगे रेफर करे, फिर आगे रेफर करे, then you will take the sampling techniques like this. आप कुछ लोगों के सैंपल लेंगे और उसकी बेस पे फिर आप डिफरेंट किस्म के एनालिसिस करेंगे। This is how you can actually identify different sampling methods, और डिफरेंट सैम्पलिंग मेथड्स को आप इस तरीके से समझ सकते हैं। यहाँ तक आपका जो Non-representative सैंपल है वो इस तरीके से आप क्लियर कर सकते हैं। अब इसके अलावा रिप्रेजेंटेटिव सैम्पलिंग की काफ़ी टेक्निक है और हमारा सैंपल रिप्रेजेंटेटिव होना चाहिए, इसकी गारंटी के लिए आपको ये चार मेथड्स में से कोई ना कोई चूज़ करना पड़ता है, ठीक है। और हर सैंपल की डिफरेंट खसूसियत है और हर सैंपल के अंदर आप डिफरेंट किस्म की सैम्पलिंग टेक्निक को यूटिलाइज करके और फिर सैंपल आप लेते हैं। यहाँ तक क्लियर हो गया आपको। ये हमारे पास रिप्रेजेंटेटिव वर्सेस Non-representative और सैम्पलिंग की टाइप कौन कौन सी है, ठीक है। अब हम बारी बारी देखेंगे कि हर सैम्पलिंग की टाइप में कौन कौन सी खसूसियत है and how we can define that.